Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा, आपका स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल, जी हां, आपके यूट्यूब चैनल SKM study पे। भाई साहब यहां पर मैं आज लेके आया हूं आपका गद्यांश। गद्यांश कितने नंबर का आता है आपको ही पता है, सबको पता है, आपके टीचर को पता है, आपको फैमिली को पता हो, आपके दोस्त को भी पता है कि भाई साहब गद्यांश कितने नंबर का आता है। नहीं पता तो बिल्कुल कमेंट कर दीजिए, मैं आपको बता दे रहा हूँ दस नंबर का आता है। लिख के नोट कर लीजिए, दस नंबर का। सोचिए दस नंबर, और वो भी बिल्कुल फ्री में आपको मिलने वाला है। तो इसलिए यहाँ पे आज मैं ऐसे गद्यांश बताऊंगा जो कि आपके बार बार बोर्ड में रिपीट किए जा, जा रहे हैं, यानी कि रिपीटेड गद्यांश पद्यांश है भाई साहब। इन गद्यांश पद्यांश को आप तैयार करके जाइएगा। जी हाँ, यहाँ पे केवल मैं, मैं आज गद्यांश बताऊंगा जो कि रिपीटेड है। जी हाँ, आपके बोर्ड में रिपीटेड गद्यांश पद्यांश है, यहाँ पे गद्यांश है, पद्यांश नहीं गद्यांश ही बताऊंगा। और ये अगर गद्यांश आप तैयार कर लेते हैं ना, तो ये समझ लीजिए भाई साहब कि आपका आराम से दस नंबर कहीं नहीं गया है। जी हाँ, ये मैं पिछले साल के पेपर से बताऊंगा अब, ताकि आपके अंदर ये ना रहे कि सर आप कहीं से भी उठा के बता दे रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। मैं आपके पिछले साल के पेपर से ही उठा के बताऊंगा ताकि आपको भी रहे कि हाँ सर देखिए आप सही बता रहे हैं, सही इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, इसलिए मैं आपसे ये पढ़ूंगा। तो मैं आपको वही इंफॉर्मेशन दूंगा जो कि आपके लिए क्या होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। और ऐसे इंफॉर्मेशन को बिल्कुल भी नहीं दूंगा जो कि वो क्या रहेगा, बहुत ही बेकार रहेगा और बोर्ड में आएगा ही नहीं। तो जब वो बोर्ड परीक्षा में आएगा ही नहीं तो उसको पढ़ने से कोई मतलब रहेगा नहीं। तो आप केवल उन्हीं प्रश्नों को पढ़िए भाई साहब जो कि आपके पेपर में आए। आप ऐसे यार क्यों पढ़ेंगे प्रश्नों को जो कि आपके पेपर में आए ही ना, ऐसा तो कोई है नहीं, ठीक है ना। तो आप केवल उन्हीं प्रश्नों को पढ़िए जो कि पेपर में आए। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। तो, तो सबसे पहला आपको यहाँ पे पद्यांश तैयार कर, कर लेना है, साहित्यिक सॉरी गद्यांश, गद्यांश तैयार करना है। दस नंबर का ये गद्यांश है, पहला वाला, पहला आप टिक लगा लीजिए कि यही गद्यांश पढ़ना है हमें। जितनी भी टास्क देंगे इसका सोल्यूशन भी लेके आएंगे, लेकिन जो मैं आपको टास्क दूंगा कि ये आपको पढ़ना है तो आपको पढ़ना रहेगा, बाकी मैं इसका सोल्यूशन भी करवाऊंगा। दिए गए गद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। दस नंबर का आएगा, दो गद्यांश रहेंगे। साहित्य, कला, नृत्य, गीत, आमोद प्रमोद अनेक रूप में राष्ट्रीय जन अपने अपने मानसिक भावों को प्रकट करते हैं। आत्मा का जो विश्वास रूपी आनंद भाव है वह इन विविध रूपों साकार होता है। यद्यपि बाह्य रूप की दृष्टि से दृष्टि से संस्कृत के ये बाहरी लक्षण अनेक दिखाई पड़ते हैं, किंतु आंतरिक आनंद की दृष्टि से उसमें एक सूत्रता है। जो व्यक्ति सहृदय है वह प्रत्येक संस्कृति के आनंद पक्ष को स्वीकार करता है और उसे आनंदित होता है, उससे आनंदित होता है। इस प्रकार की उदार भावना ही विविध जनों से बने हुए राष्ट्र के लिए स्वास्थ्य कर है। तो ये वाला आपको जरूर से जरूर पद्यांश तैयार कर लेना है। जी हाँ, ये यहाँ पे जो गद्यांश है उसको जरूर से जरूर तैयार कर लेना है। तो ये पहला वाला गद आपका गद्यांश हो गया। अब चलिए हम सेकंड वाला आप गद्यांश तैयार कर लीजिए। अथवा में आया है पेपर में, लेकिन रिपीट किया गया है, बार बार रिपीटेड वाले यहाँ पे मैं गद्यांश को बता रहा हूँ। यहाँ पे मैं आपको छह से सात ऐसे ऐसे गद्यांश बताएंगे जो कि आपके बोर्ड में रिपीटेड किया गया है, इसलिए आप इनको तैयार कर लीजिएगा। रमणीयता और नित्य नूतनता अन्योन्याश्रित है। रमणीयता के अभाव में कोई भी चीज मान्य नहीं होती। नित्य नूतनता किसी भी सर्जक की मौलिक उपलब्धि की प्रामाणिकता सूचित करती है। इसलिए कि आपको यहां तक करना है, एक सशक्त माध्यम है। अब यहां से प्रश्न बनेंगे, इसको याद रखिएगा। इन सारे प्रश्नों को भी तैयार कर लेना है क्योंकि यहीं से आपके प्रश्न रिपीट किए जाएंगे। तो यहाँ पे आपके दो जो गद्यांश है तैयार कर लीजिएगा। अब चलिए अगला वाला आपको गद्यांश मैं आपको दे, देता हूं तैयार करने के लिए। ये गद्यांश हो गया, उसके बाद आप ये गद्यांश दो तैयार करिएगा। यहाँ पे देखिए नोट करिए दो गद्यांश कौन कौन से हैं। भूमि का निर्माण देवों ने किया, भाई बहुत इंपॉर्टेंट ये है, बहुत ही ई I am P वाला है, तैयार कर लीजिए। हर साल आपके बोर्ड परीक्षा में रिपीट किए जाने वाला गद्यांश है, हर साल आपके बोर्ड परीक्षा में रिपीट किया जाने वाला गद्यांश है, जो कि आपके पेपर में आएगा, इस बार आएगा, क्योंकि हर साल ये पेपर में आता है तो इस बार भी ये पेपर में आएगा। भूमि का निर्माण देवों ने किया है, वह अनंत काल से है। उसके भौतिक रूप, सौंदर्य और समृद्धि के प्रति सचेत होना हमारा आवश्यक कर्तव्य है। भूमि के पार्थिव स्वरूप के प्रति हम जितने अधिक जागरूक होंगे उतनी हमारी राष्ट्रीयता बलवती हो सकेगी। यह पृथ्वी सच्चे अर्थों में समस्त राष्ट्रीय विचारधाराओं की जननी है। जो राष्ट्रीयता पृथ्वी के साथ नहीं जुड़ी है वह निर्मूल होती है। राष्ट्रीयता की जड़ें पृथ्वी में जितनी गहरी होंगी उतना ही राष्ट्रीय भाव का अंकुर पल्लवित होगा। इसीलिए पृथ्वी के भौतिक स्वरूप की आद्योपांत जानकारी प्राप्त करना, उसकी सुंदरता, उपयोगिता और महिमा को पहचानना आवश्यक धर्म है। अब यहाँ से आपके पांच, इस गद्यांश से पांच प्रश्न पूछा गया है। भूमि का निर्माण किसने किया है? भूमि का निर्माण देवों ने किया है। यह कब से? यह अनंत से है। यह पृथ्वी सच्चे अर्थों में किसकी जननी है? पार्थिव और आद्योपांत शब्दों का अर्थ स्पष्ट कीजिए। रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। उपयुक्त गद्यांश के पाठ का शीर्षक और लेखक का नाम लिखिए। ठीक है ना। अथवा में देखिए, अथवा में मैं आपको बता रहा हूं, इसको भी तैयार कर, करना है क्योंकि ये बोर्ड में रिपीटेड प्रश्न है और ये बोर्ड परीक्षा में आए हुए प्रश्न है। आप जाके देख लीजिएगा, 2022 का 302 डी क्यू पेपर उठाए, उठाएंगे तो ये पेपर में आया हुआ प्रश्न है। उसके बाद आपको ये वाला आपको गद्यांश आईएमपी वाला तैयार कर लेना है। भगवान बुद्ध ने मार विजय के बाद वैरागियों की पलटन खड़ी की थी। असल में मार मदन का ही नामांतर भी है। कैसा मधुर और मोहन साहित्य उन्होंने दिया, पर न जाने कवि अच्छों के वज्रपाणी नामक देवता इस वैराग्य प्रवण धर्म में घुसे और बोधिसत्वों के शिरोमणि बन गए। फिर ब्रजयान का अपूर्व धर्म मार्ग प्रचलित हुआ और त्रिरत्नों के मदन देवता ने आसान पाया।
ठीक है, वह एक अजीब आंधी थी, इसमें बौद्ध बह गए और शैव बह गए, शाक्त बह गए। उन दिनों श्री सुंदरी साधन योगश्च भोगश्च और कतस्थ एव की महिमा प्रतिष्ठित हुई। काव्य और शिल्प के मोहक अशोक ने अभिचार में सहायता दी। तो ये आपका, ये वाला भी आपका जो गद्यांश है ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसको टिक कर लीजिए और इसको तैयार कर लीजिएगा। और यहाँ देखिए आपके पांच प्रश्न पूछे गए, तैयार कर लीजिएगा। भगवान बुद्ध ने मार विजय के बाद क्या किया? बोधिसत्वों की शिरोमणि कौन बन गया? बोधिसत्व और अभिसार शब्दों का क्या अर्थ है स्पष्ट कीजिए। रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए और इसका गद्यांश और शीर्षक का आपको नाम बताना है। चार हम बता चुके हैं, अब यहाँ पे पांचों और छठवां बताएंगे और इनको भी आपको, ये गद्यांश भी आपको पढ़ लेना है भाई साहब, बहुत इंपॉर्टेंट गद्यांश है। यहाँ पे गद्यांश है, दिए गए गद्यांश पर आधारित प्रश्नों के आपको उत्तर देना है। सबसे पहला है, राष्ट्र का तीसरा अंग जन की संस्कृति है। मनुष्यों ने युगों युगों में जिस सभ्यता का निर्माण किया है वह निर्माण किया है वही उसके जीवन की श्वास प्रश्वास है। बिना संस्कृति के जन की कल्पना कबंध मात्र है। संस्कृति ही जन का मस्तिष्क है। संस्कृति के विकास और अभ्युदय के द्वारा ही राष्ट्र की वृद्धि संभव है। राष्ट्र के समग्र रूप में भूमि और जन के साथ साथ जन की संस्कृति का महत्वपूर्ण स्थान है। और यहाँ पे जो पांच प्रश्न पूछे गए हैं, संस्कृत की सॉरी राष्ट्र की वृद्धि कैसे संभव है, संस्कृति जन का मस्तिष्क किस प्रकार है, जन की संस्कृति से आप क्या समझते हैं, विकास और अभ्युदय का अर्थ स्पष्ट कीजिए और दिए गए गद्यांश का शीर्षक और लेखक लिखिए। तो इसको तैयार कर लीजिए, पांचवा हो गया। और यहाँ पे छठवां वाला जो रिपीटेड किया गया और जो पेपर में आया है मैं उन्हीं को बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं अपने से जोड़ दे रहा हूं और आपको तैयार कर, कर लेना है, ऐसा नहीं करना है। इसको टिक लगा लीजिए। सोचिए अगर मैं आपका ऐसे कुल पच्चीस पच्चीस अगर आप गद्यांश तैयार कर लेंगे तो चुटकी बजा के आप सत्तर नंबर लेके आएंगे, कोई आपको रोक नहीं सकता, ये समझ लीजिए, बिल्कुल आपका आएगा। तो इसको आप नोट कर लीजिए। भाषा की साधारण, ये भाषा से वाला है, जो भाषा वाला आपका है ना, भाषा और संस्कृति वहां से लिया गया है। भाषा की साधारण साधारण इकाई शब्द है, शब्द के अभाव में भाषा का अस्तित्व ही दुरूह है। से लेकर आपका यहाँ पर है अनजाने में अनायास ही होता है, क्योंकि आपके पास हिंदी की बुक क्वेश्चन बैंक होगी ही, टिक कर लीजिए। और ये छह गद्यांश आप पढ़ के जाइए, हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूं कि इसके बाहर आपका एक भी प्रश्न बिल्कुल भी नहीं आएगा। ये रिपीटेड आपके गद्यांश है जो कि आपके इस बार UP Board परीक्षा 2023 में पूछे जाएंगे। इनका Pdf डाउनलोड करने के लिए Telegram Join करिए, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया गया है। ओके दोस्तों, thank you, जय हिंद।